ओम नमः शिवाय। आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने संबंधों को और मधुर बना सकते हैं। अगर पति बार बार डाइवोर्स के लिए कह रहे हैं तो आप उसको कैसे रोक सकते हैं। लगभग 11 साल पहले मेरे पास एक क्वेरी आई थी हिमाचल में, तो वहाँ पर एक ऑस्ट्रेलिया से लड़की थी, उसने कहा कि उसके पति ने दो शादियाँ कर रखी हैं, एक को वो इंडिया में छोड़ के आ गया है और एक मैं यहाँ पर हूँ। तो ऐसे में उसको चाहिए था कि कुछ ऐसा मिले जो कि उसकी हेल्प कर सके। तो जो तीसरी औरत आई थी बीच में, उसको हटाने के लिए हमने यही मंत्र यूज़ किया था और ये इतना प्रभावी है कि मैं आपको क्या बताऊं। जब आप सारे हथियार डाल चुके हो कि अब कुछ नहीं हो सकता, जब कुछ भी काम ना कर रहा हो, तब आपको ये यूज़ करना चाहिए। इस मंत्र में ऐसी दैवीय शक्तियां हैं जो कि आपके रिलेशन में आने वाले किसी भी उतार चढ़ाव को ठीक कर सकती हैं। अगर पति आपका कहना नहीं मानते, सास ससुर की ज़्यादा सुनते हैं, तो भी ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रहेगा। इसको बहुत सी जगहों में आप यूज़ कर सकते हैं। अगर पति के साथ कोई तीसरी स्त्री है, पराई स्त्री है, तो उसको दूर करने के लिए। अगर पति मनमुटाव रखते हैं और डाइवोर्स के लिए हमेशा कहते हैं, तो उसके लिए भी आप इसको कर सकते हैं। और यदि आपके रिलेशन में उतार चढ़ाव आता रहता है, कभी अच्छा कभी बुरा, तो उसको स्टेबल करने के लिए भी आप ये कर सकते हो। अगर एक बार ये मंत्र आपके पति पर आपने लगा दिया तो यूँ समझिए ज़िंदगी भर के लिए वो आपके गुलाम बन के रह जाएंगे। उनकी सबसे पहली प्रायोरिटी आप होगे। अगर आपने किसी चीज़ को ना कह दिया तो उसको ना ही कहेंगे। ऐसी मानसिकता के लिए आपको इस मंत्र को यूज़ करना होगा। इस मंत्र के एडवर्स इफेक्ट भी बहुत हैं, इसलिए मैं आपको पहले ही बता दूं, एक बार परामर्श अवश्य लें किसी सिद्ध गुरु से और उसके बाद ही इसको उपयोग में लाएं। ये मंत्र काली का है, इसलिए इसमें थोड़ा सा सावधानी रखकर आपको इसको यूज़ करना होगा। लेने के देने भी पड़ सकते हैं अगर ज़रा सी भी चूक होगी। इसमें जो है संख्या होगी 108, 108 से ना ऊपर ना नीचे। मंत्र है ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाए अमुक वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। अमुक की जगह पर आपको अपने साथी, अपने किसी भी प्रेमी प्रेमिका या फिर अपने पति का नाम लेना है, जिसको भी आप आकर्षित करना चाहो। और इसकी ग्रहण काल, होली दिवाली या फिर किसी भी ऐसे शुभ नक्षत्र में आपको इसकी 1000 की माला जप लेनी है, मतलब कि 1000 आपको इसके जाप पूरे कर लेने हैं, तब जाके ये सिद्ध हो जाएगा। उसके बाद आपको 108 बार 7 दिन तक ये मंत्र बोलना है। 7 दिन तक 108 बार की संख्या में आपको ये मंत्र बोलना है। और जितनी भी आपकी व्याधियां होंगी आपके रिलेशन में, या फिर आपके पति आपकी बात ना सुन रहे हो, जो मैंने आपको पहले बताया बिल्कुल वैसा ही जो आपको चाहिए वही आपके सामने आएगा। बस इसमें अपनी निष्ठा दिखाइए और पूरे जोश और उत्साह के साथ इसको कीजिए। और जब भी कोई आप ऐसी रिचुअल करें, जब भी कोई ऐसा आप समाधान करें, तो किसी तीसरे आदमी को ना बताएं।
अगर आपने किसी तीसरे आदमी को बताया तो वो पहले ही आपको डीमोटिवेट कर देगा। और इन मंत्रों में जो शक्ति होती है वो आपकी निष्ठा होती है। अगर आपका विश्वास इसमें से उठ गया तो आप करोड़ों का उपाय कर लीजिए, वो भी नहीं लगेगा। पूरे विश्वास के साथ कीजिए तो ये ज़रूर आपके लिए काम करेगी। मानो तो गंगा, ना मानो तो पानी। तो इसको एकांत में, अकेले में, किसी को ना बताते हुए ये साधना आपको तब तक जारी रखनी है तब जब तक कि आपके पति जैसा आप चाहते हैं वैसे अनुकूल ना हो जाएं। और ये कोई खिलौना नहीं है, इसके साथ खेलना नहीं चाहिए। ये मंत्र है, ये आपको बना भी सकते हैं और बिगाड़ भी सकते हैं। तो ऐसे मंत्रों से बचकर ही रहना चाहिए जो कि एडवर्स इफेक्ट ज़्यादा देते हैं। तो इसमें जो है बहुत ही सावधानियों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो किसी सिद्ध गुरु से एक बार आप परामर्श अवश्य लें कि इसको कैसे करना है। किसी भी तरह की जानकारी के लिए मुझे कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस। मंत्र एक बार फिर, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय अमुक वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। धन्यवाद।